हर गृहिणी का सवाल, क्या बनाऊं आज, क्या बनाऊं? तो आज हम बनाते हैं pyaj kachori विदाउट मैदा। तो कचौरी बनाने के लिए मैंने दो कप आटा लिया है। इसमें एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा और दो बड़े चम्मच तेल के डालकर अच्छी तरह से पहले मैंने मिक्स कर लिया है और फिर उसमें लगभग एक कप पानी थोड़ा-थोड़ा डालकर, एक साथ हमने पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा डालकर आटे को पूरी के आटे के जैसे एकदम टाइट टाइट गूंद लेना है। देखिए बिल्कुल टाइट आटा ये तैयार है। उधर एक पैन में तीन बड़े चम्मच तेल के लेकर उसमें जीरा डालकर मैंने प्याज और हरी मिर्च डाल दी है और प्याज को हल्की आंच पर भून लिया है। थोड़ा सा प्याज भून जाने के बाद मैंने उसमें नमक, लाल मिर्च और सूखा धनिया स्वाद अनुसार डाल लिया है और अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। थोड़ी देर इसको पकने दिया है और जब ये थोड़ा सा पककर तैयार हो जाए, हल्का गुलाबी हो जाए, तो हम उसमें डालेंगे आधा चम्मच अमचूर और आधा चम्मच ही किचन किंग मसाला। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी मैंने बीच में मिला लिया है। अच्छी तरह से मिक्स करके उसको ठंडा होने के लिए रख दिया है। इधर आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने तीन टमाटर पीस लिए हैं और थोड़ी सी हींग और जीरा डालकर टमाटर छौंक दिए हैं मैंने और साथ ही मैंने डाला है नमक, लाल मिर्च, हल्दी, सूखा धनिया पाउडर और इन सबको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मसाले आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। अब मसाला थोड़ा सा पक जाने के बाद मैंने उसमें थोड़ा सा किचन किंग मसाला डाला है, अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और उसमें मैंने लगभग दो बड़े चम्मच दही के डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर कर भून लिया है। पाँच छः उबले हुए आलू लेकर छील कर मैंने उनको हाथ से ही तोड़ लिया है और टमाटर में मिक्स कर लिया है, अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और उसके बाद मैंने उसमें पानी डाला है। पानी आप अपने अनुसार डाल सकते हैं, आप कितना गाढ़ा रखना चाहते हैं सब्ज़ी को। और ऊपर से मैंने थोड़ी सी सूखी मेथी डाली है और इसे मैं अच्छी तरह से उबलने दूंगी। जब तक आलू तैयार होते हैं हम अपनी कचौरी तैयार कर लेते हैं। आटे में से एक लोई लेकर मैंने पूरी के जैसे बेल लिया है और जो प्याज की सब्ज़ी हमने बना कर रखी थी वो प्याज की सब्ज़ी इसमें हम भर लेंगे। अच्छी तरह से इसको बंद कर लेंगे और एक बर्तन में तेल गरम करके हम इसे धीमी आंच पर फ्राई कर लेंगे। जब ये दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगी, गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे। और उधर हमारी आलू की सब्ज़ी भी बनकर लगभग तैयार है। थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से डालकर हम इसे गार्निश करेंगे। बिना मैदे की प्याज कचौरी हमारी बिल्कुल तैयार है। उसे आलू की सब्ज़ी, धनिए की चटनी के साथ सर्व करेंगे। आप चाहें तो साथ में प्याज भी ले सकते हैं।